सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रिवीजन क्लास। बताइए भारतीय सेना के पहले कमांडर इन चीफ का नाम क्या है? के एम करियप्पा। और ये कब बने थे? 15 जनवरी 1949 को। और इसीलिए तो 15 जनवरी को हम आर्मी डे मनाते हैं। कई बार पढ़ा होगा ना, आर्मी डे कब मनाया जाता है? 15 जनवरी को। तो वो 15 जनवरी को क्यों मनाते हैं? इसी कारण से, क्योंकि भारतीय सेना के पहले कमांडर इन चीफ बने थे ये भारतीय, के एम करियप्पा नाम है। जय हिंद का नारा किसने दिया? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया। और आपको याद होगा इन्होंने ही तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा ये नारा भी दिया था। और दिल्ली चलो का नारा देते हुए आज़ाद हिंद फौज के रूप में जाने जाने वाली एक सेना का भी इन्होंने गठन किया था। और 2022 में हमने इनकी 125वीं जयंती मनाई। कब? 23 जनवरी को। और आप जानते भी होंगे 23 जनवरी को कौन सा दिवस मनाते हैं? पराक्रम दिवस। अच्छा, इन्होंने एक बुक भी लिखी थी, वो भी आप याद रख लो, द इंडियन स्ट्रगल नाम से बुक लिखी थी। और स्वराज नाम से एक समाचार पत्र भी इन्होंने शुरू किया था। और मैं आपको बता दूं, अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंडिया गेट पर नेताजी की होलोग्राम की प्रतिमा का भी अनावरण किया था, जो कि 28 फीट ऊंची है और 6 फीट चौड़ी है, जिसे बाद में ग्रेनाइट की मूर्ति से रिप्लेस कर दिया जाएगा। चलो एक और अच्छा प्रश्न बनेगा यहाँ से। नेताजी अवार्ड अभी 2022 का किसे दिया गया? तो जापान के जो पूर्व प्रधानमंत्री थे, जिन्हें 2021 में हमने पद्म विभूषण नहीं दिया था क्या, वही क्या नाम है? शिंजो अबे। और आपको बता दूं एक और Current Affairs का प्रश्न यहाँ से जोड़ करके कि इनके ऊपर एक बुक भी लिखी है अभी। बुक का नाम बताऊं आपको, Bose the untold story of an inconvenient nationalist. किसने लिखा? प्रश्न यह आएगा, चंद्रचूर घोष ने। ऐसे याद रख लो, घोष ने लिखी बोस। और एक और करंट का प्रश्न याद रख लो, अब से गणतंत्र दिवस समारोह हम 24 जनवरी की जगह 23 जनवरी से मनाएंगे, क्योंकि इनका जन्मदिन है ना 23 जनवरी को, इसलिए याद रखना है। काफ़ी सारे फैक्ट्स बता दिए इस एक ही प्रश्न में मैंने आपको। अगला देखो, ICC women's cricketer of the year 2021 किसे चुना गया? स्मृति मंधाना को। और अभी रचेल हेहो फ्लिंट अवार्ड भी मिला और ये सम्मान पाने वाली और दूसरी बार इनको, और रचेल हेहो फ्लिंट अवार्ड भी मिला इनको, और ये दूसरी बार अवार्ड मिल रहा है इनको। जबकि men's ICC men's cricketer of the year 2021 चुना गया पाकिस्तान के शाहीन अफरीदी को, और इन्होंने सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी भी जीती है। ये अवार्ड जीतने वाले पाकिस्तान के ये पहले खिलाड़ी बने हैं। भारत का पहला ग्रीन एटीएम कहाँ पे खुला? गुरुग्राम में। आप जानते हो इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर गुरुग्राम में। भारत का पहला हेली हब गुरुग्राम में स्थापित किया। और भारत का पहला मत्स्य पालन व्यवसाय इंक्यूबेटर गुरुग्राम में लॉन्च किया गया। और गुरुग्राम की पहली महिला Police आयुक्त कौन बनी थी अभी? Current Affairs का प्रश्न है। चलो ये प्रश्न मैं आप ही के लिए छोड़ के जा रहा हूं एज अ होमवर्क प्रश्न। गुरुग्राम की पहली महिला Police आयुक्त बताना है। अगला है इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन का हेडक्वार्टर लोज़ेन स्विट्जरलैंड में है। और अभी टोक्यो ओलंपिक 2020 में टेबल टेनिस में किसने सिल्वर मेडल जीता था?
आंसर होगा भाविना बेन पटेल ने। और एक और Current Affairs का प्रश्न पूछूंगा मैं आपसे, अभी फरवरी की बात है। Table tennis federation of India के संचालन के लिए प्रशासकों एडमिनिस्ट्रेटर्स की समिति की अध्यक्ष कौन बनी है? तो इनका नाम है गीता मित्तल। अगला है, ग्यारहवीं महारत्न कंपनी कौन सी है? Power finance limited. वैसे अब ग्यारह तो हो गई आपकी महारत्न, तेरह हो गई है नवरत्न और सेवेंटी थ्री आपकी मिनी रत्न है। अगला है, तुर्की का नया नाम क्या है? तुर्की। ये तुर्की की कैपिटल होती है अंकारा, टर्किश लीरा करेंसी है, प्रेसिडेंट है रेसेप तैयब एर्दोगान। अभी टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स 2022 आया था, जिसमें भारत का सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर बताया गया मुंबई को, जो कि विश्व में पांचवें स्थान पर है। और विश्व में सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर है तुर्की का इस्तानबुल। अच्छा, यहाँ पे तो देश का नाम हमने बदला है, एक कैपिटल का नाम बदला था एक देश ने, इंडोनेशिया की बात कर रहा हूं मैं। पहले उसकी कैपिटल थी जकार्ता, अब उसे बदल के क्या कर दिया कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए। अगला है अंतर्राष्ट्रीय चाइल्डहुड कैंसर डे, ये होता है पंद्रह फरवरी को। कैंसर से दो चार चीजें मैंने आपको याद कराई थी। एक तो वर्ल्ड कैंसर डे चार फरवरी को होता है और 2022 में इसकी थीम है close the care gap. National cancer awareness day होता है सात नवंबर को। और कैंसर के ऊपर एक बुक भी आई थी आपकी गैस्ट्रिक कैंसर नाम से, जिसको लिखा डॉक्टर अशोक के वेद ने। और कैंसर की स्टडी को क्या कहते हैं, चलो यही बता दो, ऑन्कोलॉजी कहते हैं। चलो बताओ अभी किस राज्य में कैंसर के बचाव के लिए होप एक्सप्रेस की घोषणा की थी? तो आंसर होगा महाराष्ट्र ने। अब आप बता दो होप मिशन किस देश का है और होप पोर्टल किस राज्य ने शुरू किया था? भारत में कितने टकसाल हैं? टकसाल जहाँ पे सिक्के बनते हैं, और ये चार हैं, मुंबई में, कोलकाता में, हैदराबाद में और नोएडा में। बताओ भारत की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी कहाँ पे बन रही है? कुशीनगर, उत्तर प्रदेश में। और मैं आपको बता दूं ट्रांसजेंडर से जो हमारा सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्रालय है, social justice and empowerment ministry, अभी इसने भीख मांगने वाले और ट्रांसजेंडरों के कल्याण के लिए अभी एक योजना शुरू की थी जिसका नाम क्या है? स्माइल। बढ़ते हैं आगे। बताइए राष्ट्रीय अंगदान दिवस कब मनाते हैं? नेशनल ऑर्गन डोनेशन डे 27 नवंबर को। वर्ल्ड एड्स डे होता है 1 दिसंबर को। थीम क्या थी? End inequalities and AIDS and pandemics. असमानताओं को खत्म करो, एड्स खत्म करो और महामारी खत्म करो। वैसे 1 दिसंबर को नागालैंड का स्थापना दिवस भी हमने मनाया है फिफ्टी नाइन्थ नंबर का, और बीएसएफ ने भी अपना स्थापना दिवस मनाया फिफ्टी सेवन्थ नंबर का, जिसके डायरेक्टर जनरल कौन थे? पंकज कुमार सिंह। विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस ये हमने 2 दिसंबर को मनाया और इसकी थीम थी literacy for human centred recovery narrowing the digital divide. वैसे 2 दिसंबर को हमने अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस, international day for the abolition of slavery के रूप में भी मनाया। और कंप्यूटर से अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत में सुपर कंप्यूटर का जनक कहा जाता है विजय भटकर को, और भारत का पहला सुपर कंप्यूटर था परम 8000।
और विश्व का सबसे सुपरफास्ट सुपर कंप्यूटर जापान का है, जिसका नाम है फुगाकू। और ईरान ने भी अपना सुपर कंप्यूटर बनाया जिसका नाम है सिमोर्ग। बताओ राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है? दो दिसंबर को। और विश्व विकलांग दिवस तीन दिसंबर को मनाते हैं, जिसकी थीम थी विकलांग व्यक्तियों का नेतृत्व और भागीदारी, leadership and participation of person with disabilities. बताओ भारतीय नौसेना दिवस कब मनाते हैं? चार दिसंबर को, जिसकी थीम थी स्वर्णिम विजय वर्ष। हमारे नौसेना पर, चलो आप बताओ हमारे नौसेना प्रमुख कौन है, एयर चीफ मार्शल कौन है और नेवल चीफ कौन है? साथ में एयर आर्मी डे कब मनाते हैं और एयरफोर्स डे कब मनाते हैं, ये भी बताओ। वैसे चार दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस भी मनाया जाता है, इसे पहली बार हमने 2020 में मनाना शुरू किया था। विश्व मृदा दिवस वर्ल्ड सॉइल डे पाँच दिसंबर को मनाते हैं। थीम क्या थी? मिट्टी की लवणता को रोकना, मिट्टी की उत्पादकता को बढ़ावा देना। इंग्लिश में बोलोगे halt soil salinization, boost soil productivity. अगला है इंटरनेशनल वॉलंटियर डे, अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस, ये पाँच दिसंबर को होता है। थीम रही थी volunteer now for our common future, स्वयंसेवक अब हमारे सामान्य भविष्य के लिए। अब हम पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। अच्छा बताइए किस हवाई अड्डे ने राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2021 जीता, यानी कि नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड जीता? तो आंसर होगा हैदराबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने। और इसी तरह से आपको याद होगा एक राज्य को भी नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड मिला था, वो राज्य कौन सा है? राजस्थान है। और वैसे नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस भी होता है, जो 14 दिसंबर को मनाते हैं, तो ये याद रखना। किस यूनिवर्सिटी ने द एशिया अवार्ड्स 2021 में digital innovation of the year का पुरस्कार जीता? ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी। और ये अवार्ड पाने वाली ये पहली या एकमात्र भारतीय यूनिवर्सिटी है। एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली के पहले स्क्वाड्रन ये किस क्षेत्र में तैनात किए गए? तो आंसर होगा पंजाब क्षेत्र में। इसे हमने रशिया से लिया है। पीवी सिंधु ने किस वर्ष तक बीडब्ल्यूएफ एथलीट आयोग के सदस्यों में इसे शामिल किया गया? कब तक के लिए? 2025 तक के लिए। और बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का हेडक्वार्टर मिलेगा कुआलालंपुर मलेशिया में। जगन्नाथ रथ यात्रा को राज्य उत्सव का टैग दिया किस राज्य ने? पंजाब ने। मतलब जगन्नाथ रथ यात्रा को अपना राज्य उत्सव बना लिया है पंजाब ने। वैसे ही जगन्नाथ रथ यात्रा आपको पता है कहाँ पे शुरू होती है? पुरी उड़ीसा में। ये वही पुरी है जो चौबीसों घंटे सातों दिन नल से स्वच्छ जल देता है और ऐसा करने वाला ये पहला शहर बना था। सौ प्रतिशत टीकाकरण यानी कि टीके की दोनों खुराक देने वाला पहला यूनियन टेरिटरी बना है अंडमान निकोबार, जिसकी कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर। इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं देवेंद्र कुमार जोशी। और इसी तरह से सौ प्रतिशत टीकाकरण देने वाला पहला गांव बना था जम्मू कश्मीर का वयान गांव। पहला जिला बना था हिमाचल प्रदेश का किन्नौर जिला और पहला राज्य था Himachal Pradesh. United Nation Women's Award for Leadership Commitment 2021 को जीता है दिव्या हेगड़े ने। कौन सा राज्य है जो फ्री स्मार्टफोन योजना शुरू करेगा? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। और बीजिंग ओलंपिक के लिए भारतीय दल के शेफ डे मिशन बने थे कौन? हरजिंदर सिंह। यह भी 2022 का हुआ था बीजिंग ओलंपिक, जो कि एक विंटर ओलंपिक था।
इसका शुभंकर है बिंग डुएन डुएन। और आप मुझे बताओ, इसमें केवल एकमात्र भारतीय थे जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया, उनका नाम क्या है? वो एक स्कीयर हैं और जम्मू कश्मीर से हैं, नाम बताइए उनका। अगला है किस बैंक ने डिजिटल भुगतान में शीर्ष स्थान हासिल किया? तो आंसर होगा बैंक ऑफ बड़ौदा, हेडक्वार्टर जिसका वडोदरा गुजरात है। फिर बताइए भारतीय राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? तेईस दिसंबर को। भारत के जो पांचवें नंबर के प्रधानमंत्री थे चौधरी चरण सिंह जी, उनकी जयंती होती है। पहला कोविड नाइन्टीन स्टेनलेस स्टील का उत्पादन किया किसने? हांगकांग ने। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो, इसका नया निदेशक किसे बनाया गया? विवेक गोगिया को। वाडा की डोप उल्लंघनकर्ताओं की सूची आई थी, उसमें भारत कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पे। पहले पर रशिया, दूसरे पे इटली, तीसरे पे भारत। वाडा की बात करेंगे, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी 1999 में इसका उद्घाटन स्थापना हुआ और हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल कनाडा में है, अध्यक्ष हैं क्रेग रीड। और NADA national anti doping agency जो भारत में देखती है काम, और इसके डायरेक्टर जनरल नए बने थे सिद्धार्थ लोंगजाम उनका नाम है। इन्होंने भारत में अपना ब्रांड एम्बेसडर सुनील शेट्टी को बनाया था। हुंडई मोटर इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो आंसर होगा अदिति अशोक को, जो कि एक गोल्फर हैं। हुंडई मोटर का हेडक्वार्टर मिलेगा या कहाँ की कंपनी है ये? साउथ कोरिया की है। साउथ कोरिया सियोल में, साउथ कोरिया की जो कैपिटल है सियोल, वहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है और साउथ कोरिया की है ये। किस राज्य या यूनियन टेरिटरी की Police ने अभया पहल शुरू की? तो आंसर होगा दिल्ली। और वैसे नई दिल्ली कब राजधानी बनी थी हमारी? इसकी घोषणा तो 1911 में हो गई थी, बनी थी 1912 में। मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य सेवा एयर एम्बुलेंस की शुरुआत की उड़ीसा ने और मेडिसिन फ्रॉम स्काई प्रोजेक्ट को शुरू किया तेलंगाना ने। डीआरडीओ ने स्वदेश में ही विकसित मिसाइल प्रलय का पहला सफल परीक्षण कहाँ पे किया? उड़ीसा में जो एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप है वहाँ पे। ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है प्रलय। और बीडब्ल्यूएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप 2021 में महिला एकल वुमेन सिंगल का टाइटल जीता था अकाने यामागुची ने, ये जापान की है। और मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता था? पुरुष एकल खिताब सिंगापुर के लोह कीन यू ने। अच्छा बताइए ब्रह्मोस एरोस्पेस के एमडी सीईओ कौन बने? अतुल दिनकर राणे बने। अच्छा ब्रह्मोस मिसाइल ये हम किसे बेच रहे हैं, ये भी ध्यान रखो। और या यूं भी आ जाएगा प्रश्न, वो पहला देश कौन सा है जो भारत से ये ब्रह्मोस खरीद रहा है? तो आंसर होगा फिलीपींस। अब हम कल के Current Affairs को रिवाइज कर लेते हैं। तो बताइए कि राज्य सरकार ने कौशल्या मातृत्व योजना शुरू की? तो आंसर होगा छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने। इसमें क्या होगा, अगर महिला दूसरी बेटी को जन्म देगी तो फिर उसे पाँच हजार रुपये की राशि दी जाएगी जिससे वो अपना भरण पोषण कर सके। मातृशक्ति उद्यमिता योजना शुरू करने की घोषणा की अभी हरियाणा सरकार ने। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के नए अध्यक्ष कौन बन गए? टी राजा कुमार। और अभी कुछ दिन पहले यूनाइटेड अरब अमीरात इसकी ग्रे लिस्ट में शामिल हुआ था। और अभी कुछ दिन पहले यूनाइटेड अरब अमीरात इसकी ग्रे लिस्ट में शामिल हुआ था। इसका हेडक्वार्टर है पेरिस फ्रांस में। आरबीआई ने फीचर फोन के लिए किस यूपीआई आधारित पेमेंट प्रोडक्ट्स को लॉन्च किया? तो आंसर होगा यूपीआई वन टू थ्री पे।
तो मतलब अब अगर आपके पास वो फीचर फ़ोन है, वो बटन वाला, तो उससे भी अब आप दूसरे को यूपीआई ट्रांसफ़र कर सकते हो, मतलब इसके थ्रू पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हो। अगला है, किस संस्थान ने सुपर कंप्यूटर परम गंगा को स्थापित किया? आईआईटी रुड़की। और ऑपरेशन गंगा अगर मैं आपसे पूछूं तो वो क्या है? यूक्रेन से भारतीयों को जो लेकर के आए थे हम, वो था ऑपरेशन गंगा। धूम्रपान निषेध दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 9 मार्च को। एक्चुअली में मार्च के दूसरे बुधवार को मनाते ये। और थीम क्या रही? क्विट योर वे। किसे 2022 के अंतर्राष्ट्रीय महिला साहस पुरस्कार के लिए चुना गया? रिजवान हसन को, बांग्लादेशी हैं ये। बोधगया में भगवान बुद्ध की भारत की सबसे बड़ी शयन मुद्रा में मूर्ति का निर्माण किया जा रहा है। कहाँ पे? बोधगया में। ये मूर्ति की लंबाई बताइए, 100 फीट की है और ऊंचाई में बात करोगे तो 30 फुट इसकी ऊंचाई है। फिर बताइए किस मंत्रालय ने समर्थ अभियान अभी लॉन्च किया? तो आंसर होगा एमएसएमई मंत्रालय, जिसके मंत्री हैं नारायण राणे। और इसका डे कब होता है? 27 जून को होता है। अभी इसने संभव व स्वावलंबन योजना भी शुरू की थी। अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ पे हो रहा है? तो आंसर होगा बीकानेर में। किस देश ने रूसी तेल के आयात इंपोर्ट पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया? तो आंसर होगा यूएसए। तो गाइज ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.